Hello everyone, chef chhoti bahu channel में स्वागत करते हैं। आज बनाएंगे एकदम नए तरीके की रेसिपी। इसे हम रात के बचे हुए बासी चावल से बनाकर तैयार करेंगे। आप देख सकते हैं कितना सुंदर ये नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। आपको इसका क्रिस्पीनेस दिखाते हैं। देखिए कितना कुरकुरा ये नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। इस रेसिपी को देखने के बाद में आप बचे हुए बासी चावल को कभी नहीं फेंकेंगे। ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार होता है। आपको इस रेसिपी को बनाने में कोई भी झंझट नहीं लगेगी। तो चलिए इस नाश्ते को पहले बनाकर तैयार कर लेते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने देखिए रात के बचे हुए बासी चावल लिए हैं। इन्हें सबसे पहले हम एक ग्राइंडिंग जार में डालकर बिल्कुल स्मूथ इसको पेस्ट बनाकर ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ हमने एक ग्राइंडिंग जार लिया है, जो हमने चावल लिए हैं। आधे चावलों को एक बार में पीस लेंगे। चावलों को हमने डाल दिया है। अब यहाँ हमने एक बॉल में सूजी ली है। यहाँ पर आधी सूजी को हम इसमें चावल में डाल देंगे। आधी को हम जो बचे हुए चावल हैं उसमें डालेंगे। आधी को उठाकर हमने रख दिया है साइड में। चावलों को पीसने के लिए हमने यहाँ पर पानी लिया है। पानी को हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे। यहाँ अभी हमने थोड़ा पानी डालकर इसको लिड लगाकर ग्राइंड कर लिया है। देखिए अभी बहुत ही इसका पेस्ट थिक है, तो इसमें थोड़ा और पानी ऐड करेंगे। यहाँ पर जो हमने ग्लास में पानी लिया है वो सारा पानी एक बार में इसमें डालकर बिल्कुल इसका स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। देखिए सारे चावलों को हमें इसी तरह से पीसना है। यहाँ पर हमने इस तरह से चावलों को पीस लिया है। अब इसमें और भी इसका एकदम बैटर काफ़ी अच्छे से स्मूथ क्रीमी बने, इसके लिए हमने यहाँ पर जिस कप से नाप कर सूजी डाली है उसी कप से नाप कर इसमें हमने हाफ कप इसमें बेसन ऐड कर दिया है। इसमें बेसन ज़रूर ऐड करें, इससे बहुत ही क्रिस्पीनेस डोसे में हमारे आएगा। देखिए इस तरह का हमें एकदम इसका थिक बैटर बनाना है, ज़्यादा हमें पतला इसका घोल नहीं बनाना है। थिक बैटर इसलिए रखा है क्योंकि चावलों को हमने उबाल कर लिया है। यहाँ पर देखिए एक पैन को हमने अच्छे से गर्म करके लो फ्लेम कर दिया है। अब इस पर थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करके इस तरह से क्लीन करके इस पर बैटर फैला देंगे। याद रखें जब भी इस पर बैटर फैलाएं गैस का फ्लेम एकदम लो रखें, जिससे कि जो बैटर हम फैलाएं अच्छे से फैल सके। इस तरह से बहुत ही हल्के हाथों से राउंड राउंड घुमाते हुए बाहर की साइड इस तरह से डोसे को फैलाना है। देखिए डोसा हल्का सा क्रिस्पी हो चुका है, सूख चुका है, तो इसमें थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड कर देंगे। बासी चावल की हम पहले भी एक वीडियो डाल चुके हैं। बासी चावल की खांडवी बनाकर, Rajasthani khandvi बनाकर डाली है, तो आप वो वाली वीडियो भी देखें, बहुत ही बढ़िया खांडवी बनकर तैयार होती है।
आटे का डोसा किस तरह से बनता है वो वाली वीडियो भी हमने डाली है, तो आप ज़रूर देख लें। देखिए इस तरह से हमने ऑयल को स्प्रेड कर दिया है। अब थोड़ा सा इसमें एकदम market जैसा फ्लेवर लाने के लिए इसमें टमाटो केचप इस तरह से फैला देंगे। थोड़ा सा इसमें आलू का मसाला डालेंगे। मसाले की रेसिपी मेरे आटे वाले डोसे में पड़ी है, तो आप ज़रूर देख लें। इस तरह से हमने आलू को फैला दिया है। अगर आपने ये रेसिपी एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कर ली तो इस रेसिपी के आगे आप market के जो डोसे खाते हैं वो भी खाना छोड़ देंगे। ये बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी बनकर तैयार होती है। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। देखिए आपको दिखाते हैं नीचे से कितना ज़्यादा क्रिस्पी हमारा डोसा बनकर तैयार हुआ है। एकदम लग रहा है ना market जैसा। इस तरह से बासी चावल को फेंकने से पहले आप इस वीडियो को देखकर इस तरह से ये रेसिपी ज़रूर बनाकर ट्राई करें। देखिए कितना ज़्यादा माउथ वाटरिंग बनकर तैयार हुआ है हमारा क्रिस्पी करारा डोसा। कोई कह नहीं सकता ये बासी चावल की रेसिपी बनकर तैयार हुई है। देखिए आपको फोल्ड करके दिखाते हैं, बहुत ही क्रिस्पी ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। जो हम दाल चावल के डोसे को बनाते हैं उसमें बहुत ही ज़्यादा झंझट होती है। इस तरह से इस डोसे को बासी चावल को फेंकने से पहले इस डोसे को बनाकर देख लें, बहुत ही क्रिस्पी ये डोसा बनकर तैयार होता है। यहाँ दोबारा से हमने उसी तरह से डोसे को बनाकर तैयार करना है। यहाँ देखिए आलू को मसाले को इस तरह से हमने स्प्रेड कर दिया है। ये लीजिए हमारे सारे डोसे बनकर तैयार हो चुके हैं। क्रिस्पी करारे एकदम market के जैसे दिखने में लग रहे हैं। कोई कह नहीं सकता कि ये हमने बासी चावल से बचे हुए चावल की रेसिपी इस तरह से बनाकर तैयार की है। आप देख सकते हैं कितना यूनिक ये डोसा बनकर तैयार हो चुका है। आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। अगर मेरे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching my video.